Hi guys welcome back to my YouTube channel and welcome back to another video. आज के वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने गाड़ी के लिए एक सिंपल सा Cool Box कैसे बना सकते हो सिंपल तरीके से और एकदम ईजीएस्ट वे में। आजकल की गाड़ियों के अंदर ना आपको Cool Box मिल जाता है, पर अगर मैं पहले की बात करूँ, पहले की गाड़ियों की बात करूँ तो वहाँ पर हमको Cool Box नहीं मिलता। तो हम लोग क्या करते हैं, इस तरीके का एक आपको ना रेफ्रिजरेटर मिलता है ट्वेल्व वोल्ट का गाड़ी के लिए, वो हम ले लेते हैं। पर उसके अंदर भी दिक्कत क्या आती है कि वो जब तक चलेगा तब तक चलेगा, अदरवाइज अगर उसके अंदर कोई भी फॉल्ट आ जाता है तो उसे हम लोग रिपेयर नहीं कर सकते, ठीक है। तो उसी के चलते आज मैंने एक बहुत ही सस्ता और अच्छा जुगाड़ लेके आया हूँ। So let's start the video. अब इस पर्टिकुलर चीज़ के लिए मैं कुछ इस तरीके का ना एक थर्माकोल बॉक्स मैंने लिया हुआ है, ऑलराइट। ये कुछ आप इस तरीके से देख सकते हो। तो ये जो बॉक्स है, ये बॉक्स मुझे मिला है हंड्रेड रुपीज़ में रिटेल मार्केट में। आप कहीं पर भी जहाँ पर ना डेकोरेशन का काम होता है या फिर गणपतियों के सीज़न में जो हमें आर्ट वर्क मिलता है ना थर्माकोल का, वहाँ पर इस तरीके के बॉक्सेस आपको मिल जाएंगे। मेरे यहाँ पर ये मुझे हंड्रेड रुपीज़ में मिला, आपके यहाँ पर एटी में भी मिल सकता है, वन ट्वेंटी में भी मिल सकता है, डिपेंडिंग अपॉन द एरिया. अब इसके अंदर हमें क्या करना पड़ता है, बेसिकली ये मैनुअल चीज़ है, इसके अंदर हमें बर्फ़ डाल के हमारी जो चीज़ें हैं उन्हें ठंडा कर सकते हैं। तो इसके अंदर हमें ना बर्फ़ डालना पड़ता है, बर्फ़ डालने के बाद जो हमारी चीज़ें हैं वो ठंडी हो जाती है, ठीक है। अब यहाँ पे आ, मैंने इसे ट्राई करके देखा था और जो शॉपकीपर है उनसे भी मैंने बात की थी, उन्होंने मुझे कहा था कि ये जो चीज़ है ये आठ घंटे तक आपको मतलब जो अंदर का सामान है उसे ठंडा रखती है। मैंने ट्राई करके देखा तो वो ऑलमोस्ट छः से सात घंटे तक अंदर की चीज़ों को ठंडा रखता है। पर अगर आपको इससे ज़्यादा ठंडा रखना है तो आप क्या कर सकते हो, सिंपल सा देसी जुगाड़ है, मैं आपको बताता हूँ। आपको ना बर्फ़ के साथ साथ इसके अंदर डालना है सॉल्ट। अब जो सॉल्ट आप लोग इसके अंदर डालोगे वो सी सॉल्ट होना चाहिए, जो हमारे घर पे हम लोग यूज़ करते हैं रिफाइंड वाला, वो नहीं। सी सॉल्ट जिसे हम खड़ा नमक भी बोलते हैं, आपको किसी भी बनिए की शॉप में बीस तीस रुपये का ऐसा पूरा बंच, वो लूज बंच आपको दे देगा। थोड़ा ही लगता है, ज़्यादा नहीं लगता है, तो थोड़ा आपको डाल देना है। वो प्रोसेस भी मैंने इसके अंदर करके देखी और उसके बाद मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट आया। रात को मैंने करीबन नौ बजे इसे डाल के रखा था और दूसरे दिन सुबह नौ बजे, मतलब टोटल ट्वेल्व आवर्स मैंने इसके अंदर रखा था और जो टेम्परेचर था वो अच्छा खासा मेंटेन था, जो बर्फ़ थी वो उतनी पिघली हुई नहीं थी। तो और मतलब बारह घंटे के बाद भी और एक डेढ़ घंटा चल सकता था, पर मैंने उसको खाली कर दिया। तो कुछ इस तरीके से आप ना सस्ता जुगाड़ करके, मतलब देसी जुगाड़ या फिर हम कह सकते हैं DIY तरीके से Cool Box बना सकते हो और अच्छी तरीके से उसको अच्छे समय तक, जैसे मैंने आपको प्रोसेस बताया, अच्छे समय तक आप उसको यूज़ कर सकते हो। तो इसका मैं आपको एक सिंपल सा छोटा सा डेमो भी देता हूँ कि किस हद तक काम करता है। अभी जो मैं आपको डेमो दूंगा इसको लेकर, वो मैं एक घंटे का डेमो दूंगा। बर्फ़ डाल के इसके अंदर ना मैं दो बॉटल रख दूंगा और देखते हैं कि कितने कितने हद तक एक घंटे में किस हद तक ये ठंडा करके हमें देता है।
यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैंने इस बॉक्स को ओपन कर लिया है और इसके अंदर मैंने बर्फ़ भी डाले हुए हैं। यहाँ पर बॉक्स के हिसाब से बर्फ़ थोड़े कम है, पर डेमो के लिए इतना चल जाएगा। यहाँ पर मैंने तीन बॉटल्स दिए हुए हैं, एक, दो और तीन। अब इन तीनों बॉटल्स को ना मैं करीबन एक से डेढ़ घंटा रखूँगा। यहाँ पर मैं आपको टाइम बताता हूँ, अभी बज चुके हैं ऑलमोस्ट दो चालीस, ठीक है। तो अब मैं ना इन्हें चार बजे वापस निकाल के देखूँगा कि ये किस हद तक ठंडे होते हैं या नहीं। ऑलराइट, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने इन्हें करीबन डेढ़ घंटे तक इस बॉक्स के अंदर रखा था और जो बॉटल्स है वो अच्छे खासे ठंडे हो चुके हैं, ठीक है। बर्फ़ जो है वो थोड़ी थोड़ी पिघल रही है, पर जो अंदर का टेम्परेचर है ना वो बहुत अच्छा खासा है। तो कुछ इस तरीके से आप अपनी गाड़ी के लिए Cool Box बना सकते हो और कहीं पर भी ट्रैवल में आसानी से लेके जा सकते हो। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिए, बहुत अच्छी सब्सक्राइब कीजिए। Hope is in my next video, then take care, bye bye.